नमस्कार दर्शकों, प्रणाम मित्रों, हमारी YouTube channel anubhavi pandit में आज फिर से आप सभी का स्वागत है। हमारे आ, कुछ दर्शकों और सब्सक्राइबर्स ने रिक्वेस्ट किया था कि अनुराग कश्यप के ऊपर अभिनेत्री payal ghosh ने जो आरोप लगाया है जातीय दुर्व्यवहार, यौन शोषण का, उसके विषय में दोनों की जन्म कुंडली का विस्तृत विश्लेषण करके अपना अभिप्राय रखो, इस आरोप में कितनी सच्चाई है और क्या वाकई अनुराग कश्यप, फिल्म निर्देशक अनुराग कश्यप ने अभिनेत्री payal ghosh के साथ ऐसा दुर्व्यवहार किया होगा। तो इस विषय पर विस्तृत ज्योतिषीय विश्लेषण मैं इस वीडियो में प्रस्तुत करूंगा। लेकिन उससे पहले एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि हमने 15 अगस्त के दिन एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने कहा था अगस्त मास में और साल भर भारत देश में बलात्कार, लव जिहाद, महिलाओं पर अत्याचार जैसी अनेक घटनाएं हो सकती है, चकचार जगाने वाली घटनाएं हो सकती है। उसके बाद हमने उत्तर प्रदेश में कानपुर, मेरठ, लखीमपुर खीरी, अभी फिलहाल हाथरस में ऐसी घटनाओं को देखा है जिसमें काफी चकचार, काफी अ, मीडिया कवरेज और काफी बातें फैली है। वैसे बलात्कार की घटनाएं तो अ, अक्सर होती रहती है, लेकिन ये विशेष समय है राहु शुक्र की युति का अगस्त में जो था, और साथ में भारत देश की 2020-21 की ताजक कुंडली में भी राहु शुक्र की युति का जो योग दोष बन रहा है उसके कारण पूरा वर्ष इस प्रकार की अनेक घटनाएं हो सकती है और उसको बहुत ज्यादा फैल सकती है उसका न्यूज और उस पर बहुत चर्चाएं हो सकती है और बहुत बड़े डिसीजंस, बहुत सारा बड़े लोगों के ऊपर एक्शन भी हो सकता है उसके कारण। तो ये हमने भविष्यवाणी 15 अगस्त के वीडियो में की थी। हमारे जो भी वीडियोस हैं वो ग्रह नक्षत्रों की चाल के आधार पर, प्लेनेटरी ट्रांजिट्स के आधार पर, ज्योतिषीय विज्ञान के आधार पर हैं। राहु शुक्र की युति का पुरुष और स्त्री के बीच संबंधों पर विशेष असर होता है और जब उसमें राहु का प्रभाव अधिक होता है तो महिलाओं पर अत्याचार की अनेक घटनाएं होती है। तो ये सारी ग्रह नक्षत्रों के आधार पर, वैदिक ज्योतिष के आधार पर हम भविष्यवाणी करते हैं, ज्योतिषीय अर्थघटन करते हैं और उसके आधार पर आज के इस वीडियो में हम astrological investigation करने वाले हैं, ज्योतिषीय छानबीन करने वाले हैं payal ghosh की जन्म कुंडली और फिल्म निर्देशक अनुराग कश्यप की जन्म कुंडली के आधार पर जो आरोप, जो एलिगेशन अभिनेत्री payal ghosh ने लगाया है अनुराग कश्यप के ऊपर, उसमें कितनी सच्चाई है और क्या वाकई अनुराग कश्यप ने ऐसा कुकर्म payal ghosh के साथ किया होगा या नहीं, इस विषय पर हम विस्तृत ज्योतिषीय विश्लेषण के आधार पर आपके सामने अपना पक्ष प्रस्तुत करेंगे। हम सभी ने न्यूज में देखा है कि payal ghosh ने अनुराग कश्यप के ऊपर आरोप लगाते हुए कहा है कि bombay velvet मूवी के आ, समय में उनके साथ ऐसा ऐसी घटना हुई। उन्होंने बहुत दिनों तक ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे अनुराग कश्यप के ऊपर विभिन्न प्रकार से अपने आरोप, अपना रोष प्रकट किया और उसके कुछ दिन बाद जाकर के अनुराग कश्यप के खिलाफ उन्होंने ऑफिशियली कंप्लेन किया और फिर मुंबई पुलिस ने एफआईआर भी रजिस्टर किया। मुंबई पुलिस ने अनुराग कश्यप को समन करके बुलाया, उनसे पूछताछ की, लेकिन अनुराग कश्यप ने स्पष्ट रूप से ये कहने का प्रयास किया कि वो बिल्कुल बेकसूर है, उन्होंने ऐसा कोई भी दुर्व्यवहार payal ghosh के साथ नहीं किया है। तो ये न्यूज़ और मीडिया की बात है, ये दोनों पक्षों का अपना आ, मंतव्य है। आज इस वीडियो में ज्योतिष विज्ञान के आधार पर, ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव के आधार पर मैं आप सभी के सामने अपना मंतव्य स्पष्ट करूंगा कि इस विषय में कितनी सच्चाई है और क्या है। तो इसके लिए सबसे पहले हम अनुराग कश्यप की जन्म कुंडली खोलकर देखते हैं। अनुराग कश्यप का जो बर्थ डेट है वो है 10 सितंबर 1972, सितंबर 10 1972 ये बर्थ डेट है अनुराग कश्यप का। उनका बर्थ टाइम हमें नहीं पता, लेकिन हम यहाँ पर इनकी सूर्य कुंडली देख रहे हैं जिसमें बर्थ टाइम का इंपॉर्टेंस नहीं होता है।
उनकी सूर्य कुंडली में हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि प्रथम स्थान जो प्रथम घर है कुंडली का, उसमें सूर्य है, बुध है और साथ में मंगल है। सूर्य और बुध मिलकर के बुध आदित्य योग बना रहे हैं, अर्थात अनुराग कश्यप को बहुत ही निपुण उनकी जो भी कला है, और वो पंचम ये सिंह राशि का घर है और सिंह राशि के घर में सिंह राशि का स्वामी सूर्य बुध के साथ बुध आदित्य योग बना रहा है और बुध का संबंध कला, संस्कृति, वाणी व्यवहार इन सभी के साथ होता है। तो एज अ film director वो ये कार्य बखूबी कर रहे हैं और सिंह राशि पंचम स्थान की राशि, तो ये क्रिएटिविटी, रचनात्मकता प्रस्तुत करने वाली राशि है और उसमें उसी राशि का स्वामी सूर्य साथ में विराजमान है। तो ये स्पष्ट रूप से बता रहा है कि अनुराग कश्यप एक बहुत ही अनुभवी और सक्षम फिल्म निर्देशक है। अभी इस प्रसंग, इस आरोप के अनुरूप उनकी ये सूर्य कुंडली क्या कह रही है वह हम देखते हैं। उनके सूर्य कुंडली से, सूर्य कुंडली में उनका जो बारहवां स्थान है कर्क राशि का, उसमें शुक्र ग्रह की उपस्थिति है और शुक्र ग्रह की बारहवें स्थान में उपस्थिति स्पष्ट रूप से संकेत देती है कि वो अपनी बेडरूम एक्टिविटीज, अपनी ड्रीम एक्टिविटीज, अपना डेडिकेशन, उसमें महिलाओं का बहुत बड़ा रोल है और सिर्फ महिलाओं का नहीं, आर्ट कल्चर का। तो जैसे उन्होंने अपनी लाइफ में आर्ट, सिनेमेटोग्राफी, उसमें बहुत कार्य किया है, साथ ही ये यह भी सूचित करता है कि महिलाओं के प्रति उनको बेहद आकर्षण है। और तो सूर्य कुंडली में बारहवें स्थान में शुक्र ग्रह की उपस्थिति यह स्पष्ट रूप से सूचित करती है कि महिलाओं के प्रति उनका अत्यधिक आकर्षण है, सिर्फ महिलाओं के प्रति नहीं बल्कि कला के प्रति, आर्ट के प्रति भी उनका बेहद आकर्षण है। साथ में उनकी सूर्य कुंडली में पंचम स्थान में गुरु और राहु की युति हो रही है धनु राशि में। यह सूचित करता है कि इनकी कुंडली में गुरु चांडाल योग बन रहा है। गुरु चांडाल योग का प्रभाव यह है कि कभी-कभी अनुराग कश्यप अपने विवेक पर काबू नहीं रख पाते, उनके अंदर की इच्छाएं राहु उनके विनय विवेक के ऊपर हावी हो जाती है और उसके कारण वो न चाहते हुए भी गलतियां कर बैठते हैं, कुछ ऐसे गलत बयान कर देते हैं, गलत बयानबाजी में फंस जाते हैं या फिर कोई गलत कर्म भी कर सकते हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए। तो उनकी सूर्य कुंडली ये स्पष्ट रूप से संकेत दे रही है। अब हम अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली का विश्लेषण करेंगे। चंद्र कुंडली में चंद्र को हम लग्न स्थान में रख के कुंडली देखते हैं, सूर्य कुंडली में सूर्य जिस ग्रह घर में होता है उस घर को लग्न स्थान बना करके देखते हैं। तो अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली जो है उसमें हम देख रहे हैं कि बारहवां स्थान है सिंह राशि का और उसमें बुध, मंगल और सूर्य तीनों बैठे हुए हैं और उनका चंद्र बैठा हुआ है कन्या राशि के अंदर। यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात देखने वाली ये है कि चंद्र कुंडली में जो चंद्र लग्नेश है वो बुध है और वो बुध सिंह राशि में चौदह डिग्री पे बैठा हुआ है, जबकि बारहवें स्थान का स्वामी सूर्य तेईस डिग्री पे, तेईस डिग्री पे बैठा हुआ है और मंगल, मंगल इनका वो भी तेईस डिग्री पे बैठा हुआ है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। ये आगे जब मैं payal ghosh की जन्म कुंडली आपको दिखाऊंगा तब आपके सामने स्पष्ट होगी। मंगल और सूर्य दोनों ही 23 डिग्री पे है। सूर्य 23 डिग्री इक्यावन मिनट पे है, मंगल 23 डिग्री 2 मिनट पे है। तो सूर्य का पलड़ा मंगल के ऊपर भारी पड़ रहा है, सूर्य के आगे मंगल अस्त हो रहा है अनुराग कश्यप की कुंडली में। तो इसका क्या प्रभाव, इसका क्या अर्थ है, ये हम आगे समझेंगे। यहां पर बुध सूर्य से 9 डिग्री दूर है, इसलिए बुध पे इतना ज्यादा सूर्य का प्रभाव नहीं पड़ रहा है, लेकिन मंगल बिल्कुल ही सूर्य की डिग्री के पास है, इसलिए मंगल पूर्ण रूप से अस्त हो रहा है। ये अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली में हम देख रहे हैं। साथ ही यहां पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात देखने की ये है कि अनुराग कश्यप की कुंडली में सूर्य पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में है, जो शुक्र का नक्षत्र है। मंगल है वह भी पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में है और बुध है वह भी पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में है। तो मंगल, सूर्य और बुध तीनों ही ग्रह शुक्र के पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में है। तो यह सूचित करता है तीनों ग्रहों के ऊपर शुक्र का अधिक प्रभाव है। शुक्र अर्थात आर्ट, सिनेमेटोग्राफी, कल्चर और महिला, महिलाएं।
तो बारहवां स्थान व्यक्ति का ड्रीम लैंड होता है, फॉरेन लैंड होता है, साथ ही ये व्यक्ति की लाइफ का बेडरूम एक्टिविटीज को भी दिखाता है। तो चंद्र कुंडली में अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली में बारहवें स्थान में तीन ग्रहों की उपस्थिति और तीनों ग्रहों की पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में उपस्थिति, यह सूचित करता है कि अनुराग कश्यप की बेडरूम एक्टिविटी बहुत ही अधिक होगी, बहुत ही अधिक महिलाओं का उसमें रोल हो सकता है और उसमें मंगल अस्त हो रहा है सूर्य के आगे। सूर्य वो अनुराग कश्यप की बारहवीं कुंडली का स्वामी है, तो ये इनकी चंद्र कुंडली में स्पष्ट हमें दिख रहा है। साथ ही यहाँ ये भी याद रखना है कि अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली में चंद्र लग्नेश, उनका जो राशि है वो कन्या राशि है और उसका स्वामी बुध होता है, वो बुध भी बारहवें स्थान में सूर्य के साथ बैठा हुआ है और सूर्य बुध साथ में बैठ के उनको पारंगत बनाते हैं, वो इस विषय में भी होशियार पारंगत है। अब हम देखते हैं payal ghosh की कुंडली। payal ghosh की चंद्र कुंडली देखते हैं। ये है payal ghosh की चंद्र कुंडली। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात पहली दृष्टि में हम देख रहे हैं, इनका चंद्र मेष राशि में है और मेष राशि का स्वामी जा, आप जानते हैं वो होता है मंगल। तो जो हमने देखा अनुराग कश्यप की कुंडली में मंगल अस्त हो रहा है, तो वो मंगल कौन सा मंगल है? वो payal ghosh का चंद्र राशि का स्वामी मंगल है और वो मंगल अनुराग कश्यप के सूर्य के आगे अस्त हुआ। कहाँ अस्त हुआ? अनुराग कश्यप के बारहवें स्थान में, जो बेडरूम एक्टिविटी का होता है। तो ये संकेत देता है कि ये पूरी संभावना है payal ghosh ने जो आरोप लगाया है अनुराग कश्यप के ऊपर वो गलत नहीं होगा, वो सही हो सकता है। ये दोनों की जन्म कुंडली बता रही है। payal ghosh की बर्थ डेट है तेरह नवंबर उन्नीस सौ नवासी, नवंबर थर्टीन नाइनटीन एटी नाइन। उनका भी बर्थ टाइम हमें नहीं पता, इसलिए हमने यहाँ चंद्र कुंडली उनकी देखी है। तो इनकी चंद्र कुंडली में इनका चंद्र लग्नेश या चंद्र राशि का स्वामी मंगल है और उस मंगल का वहाँ पर अनुराग कश्यप की कुंडली में मंगल अस्त हो रहा है। साथ में payal ghosh की कुंडली में भी देखिए, payal ghosh की कुंडली में सब तुला राशि में मंगल, बुध और सूर्य की युति है। ये बहुत ही आश्चर्यजनक सिमिलैरिटी है दोनों की कुंडली में।
कुंडली के एक ही घर में तीन ग्रहों की युति और वो तीनों ग्रह एक समान है, मंगल, बुध और सूर्य। payal ghosh की कुंडली में भी मंगल, बुध और सूर्य की युति है एक घर में। उसी प्रकार अनुराग कश्यप की कुंडली में भी मंगल, बुध और सूर्य की युति है एक ही घर में। फर्क इतना है कि अनुराग कश्यप की कुंडली में ये युति सिंह राशि में बन रही है, अथॉरिटी। तो अनुराग कश्यप अथॉरिटी फिगर, वो अपने फील्ड में film director है, तो वो अथॉरिटी फिगर है। साथ में ये चंद्र से बारहवां स्थान, ये उनका बेडरूम है, जबकि payal ghosh के लिए ये तुला राशि है। तुला राशि मतलब पार्टनर, तो जिन्हें वो अपना पार्टनर समझती हो या फिर पब्लिक रिलेशनशिप, तो उसमें ये युति बन रही है। और यहां पर बहुत ही अच्छे से समझने की बात है, तुला राशि में सूर्य होता है वो नीच राशि का कहलाता है। तुला राशि में सूर्य होने का अर्थ है मान भंग, अपमान, या जिसे बलात्कार को एक चिलाचालू भाषा में कहते हैं इज्जत लूटना। तो जब किसी की जन्म कुंडली में सूर्य नीच राशि में होता है तो उसे कभी न कभी कहीं न कहीं मान भंग का सामना, अपमान का सामना, या इस प्रकार से बेइज्जत होना या ऐसा सिचुएशन उनके सामने आता है और कोई अथॉरिटी फिगर उनके साथ ऐसा करता है। तो payal ghosh की कुंडली में वो फिल्म निर्देशक अनुराग कश्यप का ऐसा रोल होने की पूरी संभावना है। payal ghosh का जो आरोप है वो बेबुनियाद नहीं दिख रहा है, उनकी जन्म कुंडली के आधार पर तो हम ये अवश्य ही कह सकते हैं। payal ghosh की जन्म कुंडली में मंगल 12 डिग्री पे है, सूर्य 27 डिग्री पे है और बुध 28 डिग्री पे है। तो यहां पर देखने की बात यह है कि यहां पर बुध अस्त हो रहा है, सूर्य के बेहद नजदीक है, लेकिन वो सूर्य से एक डिग्री आगे है। भले वो अस्त हो रहा है लेकिन वो सूर्य से एक डिग्री आगे है, जबकि मंगल पीछे है। तो मंगल पर उसका बुरा प्रभाव है और बुध को उस बाद में उसका परिणाम भुगतना पड़ता है। तो पहले मंगल अस्त हुआ, मंगल वो payal ghosh का राशि का स्वामी मंगल, वो पहले अनुराग कश्यप की बेडरूम एक्टिविटीज उनकी इच्छाएं उसके आगे अस्त हुआ और बाद में payal ghosh ने जो आरोप लगाया है उस आरोप के कारण अनुराग कश्यप की छवि, अनुराग कश्यप की चंद्र राशि कन्या है जिसका स्वामी बुध है और वो बुध payal ghosh की कुंडली में अस्त हो रहा है, तो payal ghosh का आरोप सच साबित हो सकता है। अनुराग कश्यप को अपने कर्मों की सजा भुगतनी पड़ सकती है, ये payal ghosh की कुंडली कह रही है। तो मित्रों ये देखिए बहुत ही स्पष्ट हो रहा है। अभी यहाँ पर एक और चीज मैं आपको दिखाऊंगा और वो है अनुराग कश्यप का D thirty chart. D thirty chart होता है किसी भी व्यक्ति के अंदर कौन सी अच्छाइयां, स्ट्रेंथ है, कौन सी बुराइयां, वीकनेसेस है, उसके बारे में। अनुराग कश्यप का जो डी थर्टी चार्ट है उसमें हम साफ देख रहे हैं शुक्र है नीच राशि में, कन्या राशि में, और साथ में तुला राशि में राहु और केतु इकट्ठे बैठे हैं। तुला राशि पब्लिक रिलेशंस का होता है। यहां पर हम बारहवां घर है ऐसा इसलिए नहीं कह रहे हैं, यहां दिख रहा है कुंडली में बारहवां घर है, लेकिन हम अनुराग कश्यप के जन्म का सही समय नहीं जानते, इसलिए ये घर चेंज हो सकता है डी थर्टी कुंडली में, लेकिन राशि चेंज नहीं होगी। तो राशि तो यही रहेगी, तुला राशि में राहु केतु की युति और कन्या राशि में शुक्र की उपस्थिति। तो कन्या राशि में शुक्र की उपस्थिति अर्थात शुक्र नीच राशि में है, तो आर्ट, डायरेक्शन, सिनेमेटोग्राफी और महिलाएं, ये अनुराग कश्यप की वीकनेसेस है, और साथ में पब्लिक रिलेशनशिप ये भी इनकी वीकनेसेस है। साथ में मिथुन राशि में सूर्य और मंगल की युति ये भी कहती है कि वो अपनी वाणी में अत्यधिक एंगर या जोश दिखाते होंगे, ये भी इनकी वीकनेस है। तो ये अनुराग कश्यप की डी थर्टी कुंडली ये सूचित करती है। तो मित्रों इस प्रकार से हमने अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली, अनुराग कश्यप की सूर्य कुंडली, अनुराग कश्यप का डी थर्टी चार्ट और payal ghosh की चंद्र कुंडली, इन सभी चीजों का अर्थघटन किया है और इसके आधार पर हमारा ज्योतिषीय वैदिक ज्ञान हमें ये स्पष्ट रूप से बता रहा है कि payal ghosh ने जो अनुराग कश्यप के ऊपर आरोप लगाया है वो बेबुनियाद नहीं हो सकता, उसमें सच्चाई होने की सौ प्रतिशत संभावना है।
दूसरी बात यहाँ पर यह है कि ये कब हुआ, तो इस विषय में थोड़ा कंफ्यूजन अवश्य है, क्योंकि payal ghosh ने एक बार ये भी कहा है कि पांच साल पहले ये हुआ और शायद ये भी कहा है कि 2013 में हुआ। तो हमने इस विषय पर ज्योतिषीय दृष्टि डालने का प्रयास किया। 2013 की बात करें तो 2013 में राहु तुला राशि में भ्रमण कर रहा था और 2015 की बात करें पांच साल पहले तो उस समय राहु का भ्रमण कन्या राशि में हो रहा था। तो 2015 में ही bombay velvet भी रिलीज हुई थी, तो हो सकता है 2015 2014 में वाकया हुआ हो। तो उस समय राहु कन्या राशि में था और कन्या राशि अनुराग कश्यप की चंद्र राशि है। तो जब अनुराग कश्यप की चंद्र राशि में राहु का भ्रमण था तो उनके मन पर राहु का अत्यधिक प्रभाव होना स्वाभाविक है। और जब राहु का अत्यधिक प्रभाव उनके मन पर था तो स्वाभाविक है कि वो महिलाओं के साथ, चंद्र को महिलाओं के साथ भी, जैसे शुक्र का महिलाओं से संबंध है वैसे चंद्र का भी महिलाओं से संबंध है। तो चंद्र और राहु की युति को चंद्र ग्रहण भी कहते हैं। तो अनुराग कश्यप की चंद्र राशि के ऊपर राहु का गोचर ये भी सूचित करता है कि उस अवधि में अनुराग कश्यप ने महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया हो सकता है या महिलाओं के साथ उनका कोई नियम विरुद्ध व्यवहार हो सकता है। जो payal ghosh का आरोप है वो सच हो सकता है। साथ ही अगर 2013 की बात करें तो 2013 में राहु का भ्रमण तुला राशि में था और हमने देखा कि payal ghosh की कुंडली में तुला राशि में सूर्य, मंगल और बुध की युति है। तो ये भी संभावना है तुला राशि में जब 2013 में राहु का भ्रमण था उस समय payal ghosh की कुंडली में राहु और मंगल की युति अंगारक योग बनाती, राहु का बुध पर प्रभाव, राहु का सूर्य पर प्रभाव। तो ये payal ghosh की कुंडली में कोई दुख, अपमानजनक घटना होने की पूरी संभावना 2013 में हुई हो सकती है जब राहु का तुला राशि में भ्रमण हो। तो दोनों ही, दोनों में से किसी भी वक्त ये घटना होने की पूरी संभावना payal ghosh के साथ या अनुराग कश्यप के साथ हो सकती है, ये उनकी कुंडली बता रही है। अनुराग कश्यप के विषय में हम इतना तो अवश्य ही जानते हैं कि अनुराग कश्यप ने दो बार शादी की है और दोनों ही बार डिवोर्स भी हुआ है। अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली में सप्तम स्थान का स्वामी है गुरु और वो गुरु के ऊपर राहु का ग्रहण है, गुरु चांडाल योग है। साथ ही साथ ही तो इस प्रकार सप्तम स्थान के स्वामी गुरु के ऊपर राहु का ग्रहण और केतु की दृष्टि ये भी सूचित करता है कि अनुराग कश्यप का जो मैरिटल लाइफ है वो स्टेबल नहीं है और ये हम सभी जानते हैं, दो बार उनका मैरिज हुआ और दोनों ही बार उनका डिवोर्स हुआ। तो इस प्रकार से अनुराग कश्यप की चंद्र कुंडली, सूर्य कुंडली, डी थर्टी चार्ट, payal ghosh की चंद्र कुंडली, ये सभी देख करके हम ये निष्कर्ष अवश्य लगा सकते हैं, ये निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि payal ghosh ने जो यौन शोषण का आरोप लगाया है अनुराग कश्यप के ऊपर वो बेबुनियाद नहीं है, उसमें सच्चाई होने की पूरी पूरी संभावना है। मित्रों, हमारा प्रयास रहता है कि हम आ, कोई प्रिजुडाइस रखे बिना, कोई पूर्वाग्रह रखे बिना जन्म कुंडली, ग्रह नक्षत्रों के गोचर के आधार पर, ज्योतिषीय विज्ञान के आधार पर सच्चाई को सबके सामने प्रस्तुत करे, सही भविष्य कथन करे, सही फल कथन करे। इसमें हमारा अपना कोई ओपिनियन, अपना कोई मंतव्य नहीं है। यह सिर्फ ज्योतिष ज्ञान के आधार पर, जन्म कुंडली के आधार पर, जन्म तारीख के आधार पर, ग्रहों के गोचर के आधार पर हमारा अर्थघटन है जो हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। अगर आपको ज्योतिष विज्ञान संबंधित इस प्रकार के हमारे वीडियोस देखना अच्छा लगता है तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तुरंत ही हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड सर्कल्स को भी इस वीडियो को फॉरवर्ड कीजिए। हमारे दूसरे बहुत सारे वीडियोस हैं, वो भी आप अवश्य देखिए और आप अपने प्रतिभाव, फीडबैक, कमेंट्स के द्वारा अवश्य दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।